UCC अभी एजेंडा में है या नहीं है बीजेपी के?
निश्चित रूप से हमारे संकल्प पत्र का एक अहम मुद्दा है, UCC हम लाएंगे।
राहुल गांधी जी, वो भी एक सवाल है जो आपने पूछा था कि क्या पर्सनल लॉ आने देंगे तो क्या शरिया कानून, उससे जोड़ा था आपने।
मुस्लिम पर्सनल लॉ तो वो शरिया का ही अंग्रेजी ट्रांसलेशन है।
आप कन्वर्जन की बात करते तो UCC पे आती हूँ मैं। UCC अभी एजेंडा में है या नहीं है बीजेपी के?
निश्चित रूप से हमारे संकल्प पत्र का एक अहम मुद्दा है, UCC हम लाएंगे। हमारे संकल्प पत्र का एक अहम मुद्दा है कि इस देश में एक देश एक चुनाव का नियम भी हम लाना चाहते हैं, इस पर भी चर्चा होनी चाहिए। और हमारे चुनाव का ये अहम मुद्दा है कि आने वाले दिनों में हम धर्म विशेष के कानूनों को, पर्सनल लॉ को नहीं आने
पर्सनल लॉज तो राहुल गांधी जी, वो भी एक सवाल है जो आपने पूछा था कि क्या पर्सनल लॉ आने देंगे तो क्या शरिया कानून, उससे जोड़ा था आपने।
नहीं तो क्या, कौन सा पर्सनल लॉ लाना चाहते हैं?
हम्म।
शरिया के अलावा Muslim personal law तो वो शरिया का ही अंग्रेजी ट्रांसलेशन है जो अंग्रेजों ने किया था।
मुस्लिम personal law. तो कई सारे मुख्यमंत्री हैं वो कहते हैं कि नहीं आने देंगे हम UCC, जैसे कि स्टालिन है या फिर ममता जी हैं, क्योंकि UCC आके फिर वो आ,
ये तो देखिए स्मिता जी, 370 के लिए भी बहुत सारे लोग कहते थे, CAA के लिए भी बहुत सारे लोग कहते थे।
हम्म, हम्म,
अब ये सब वास्तविकता बन चुका है, जनता ही निर्णय करती है और इसीलिए हम चुनाव के पहले कह रहे हैं, कोई गोपनीय बात नहीं है।
पर UCC स्टेट वाइज हो रहा है ना, जैसे
ऐसा जरूरी नहीं है,
हम्म, जैसे CAA
दोनों का समान अधिकार है। CAA में एक्सक्लूसिव केंद्र का है, सिविल लॉ में केंद्र और राज्य दोनों का अधिकार है।
हम्म।